नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आपको बता दें कि Rakesh Tikait अपनी धमकी देने से बाज नहीं आ रहे। एक बार फिर से किसान नेता Rakesh Tikait ने सरकार को आंदोलन की धमकी दी है। उन्होंने किसानों को कहा है कि बैग पैक करके रखने के लिए, ट्रॉली तैयार रखने के लिए, क्योंकि देश में एक बार फिर से आंदोलन होने जा रहा है। आखिर किसान नेता Rakesh Tikait ने इस बार ऐसा बयान क्यों दिया है? एक बार फिर से आंदोलन की चेतावनी Rakesh Tikait क्यों दे रहे हैं? आइए इसके बारे में जरा आपको विस्तार से बता देते हैं। देश में एक और आंदोलन की जरूरत है और इसके लिए सभी तैयार हैं। अपने ट्रैक्टर ट्रॉली को तैयार रखें। आंदोलन कब होगा, कहां होगा, इसकी जानकारी आने वाले समय में दे दी जाएगी। ये बात सवाई माधोपुर जिला मुख्यालय के दशहरा मैदान में आयोजित किसान महापंचायत को संबोधित करते हुए किसान नेता Rakesh Tikait ने दी है। बता दें कि किसान महापंचायत को किसान नेता राजा राम मील सहित कई किसान नेताओं ने भी संबोधित किया। भूप्रेमी परिवार संगठन की ओर से दशहरा मैदान में किसान महापंचायत का आयोजन किया गया था और इसी दौरान आयोजकों की ओर से किसान नेताओं का सापा बंधवाकर और माल्यार्पण कर कर स्वागत किया गया। किसान महापंचायत को संबोधित करते हुए किसान नेता Rakesh Tikait ने कहा कि पांचना बांध जो है उसमें उन्होंने संबोधित करते हुए साफ तौर पर कहा कि पांचना बांध सहित राज्य में जो भी मुद्दे होंगे उन्हें लेकर सरकार से बात की जाएगी। सरकार की ओर से किसानों के खिलाफ जो निर्णय लिए जाएंगे उसके लिए आंदोलन किया जाएगा। किसान विरोधी काम किए जाने पर सरकार किसी की भी हो आंदोलन से नहीं हिचकेंगे। किसान नेता Rakesh Tikait ने कहा कि भारत सरकार देश के किसानों को छह हजार रुपए देती है, उनका चार महीने प्रचार किया जाता है। किसानों को भिखारी बनाकर रुपए दिए जा रहे हैं। केंद्र की सरकार के जो मुद्दे हैं उनमें एमएसपी बड़ा सवाल है। केंद्र सरकार की ओर से दो सदस्यों के नाम मांगे जा रहे हैं, लेकिन सरकार ये नहीं बता रही कि कमेटी के अधिकारी क्या करेंगे, कार्यालय कितना होगा, इसके सदस्य कितने रहेंगे। लेकिन केंद्र सरकार जो है किस किस किसान संगठनों के इसमें सदस्य होंगे, इसका अध्यक्ष कौन होगा, लेकिन केंद्र सरकार की ओर से इसका जवाब नहीं दिया जा रहा है। उन्होंने कहा कि जब तक भारत सरकार स्पष्ट नहीं बताएगी तब तक नाम नहीं देंगे। सरकार किसानों को दो सदस्य लेकर शेष सदस्य अपने समर्थन के लोगों को बनाकर बहुमत के आधार पर फैसला देने की एमएसपी पर कानून नहीं बनेगा। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार ने यूनिवर्सिटी ऐसे ही बनाई है जिसमें कोई फेल नहीं होता है। पूरे देश के लोगों के बीच एमएसपी कानून को लेकर जाएंगे, इसके लिए जन आंदोलन बनाएंगे। उन्होंने कहा कि देश के अलग-अलग राज्यों में किसानों को दी जाने वाली बिजली की दरें अलग-अलग है।
जब देश एक है तो बिजली की दरें भी एक होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि मध्य प्रदेश में भाजपा, Congress दोनों पार्टियों का गठबंधन है। Congress सरकार के मुख्यमंत्री कमलनाथ ने अपनी कंपनी बचाने के लिए कुर्सी छोड़ दी। दोनों पार्टियों के आंतरिक गठबंधन है। Rakesh Tikait ने कहा कि देश राजनीति पार्टियों से नहीं चलेगा, क्रांति से चलेगा और क्रांति से ही बचेगा। इसके लिए एक बार फिर आंदोलन और क्रांति होगी, तभी जाकर देश बचने वाला है। उन्होंने कहा कि देश वोट की ताकत से नहीं बचेगा, क्योंकि देश में लोकतंत्र ही समाप्त हो चुका है। संवैधानिक संस्थाओं पर जो है अवैधानिक तरीके से कब्जे हो चुके हैं। सड़क का आंदोलन मजबूत होने से ही तीनों कृषि कानून वापस हुए हैं। किसान नेता Rakesh Tikait ने कहा कि राजस्थान में पानी का एक बड़ा मुद्दा है। यहाँ जब तेल और गैस दूर से आ सकता है तो पानी भी आ सकता है। देश की नदियां में पानी है, इन्हें जोड़ा जाना चाहिए। नदियों को नदियों से जोड़ने की दिवंगत प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की योजना थी। ऐसा होना चाहिए जिससे राजस्थान के किसानों को पानी मिल सके। किसान नेता टिकैत ने सभा को संबोधित करते हुए कहा कि किसानों की समस्याओं के लिए अभी और आंदोलन किए जाएंगे। किसान महापंचायत में किसान नेता रामाराज मील ने भी अपनी बात रखी। राजा राम मील भी इस दौरान जो है बात करते नजर आए और Rakesh Tikait इस दौरान एक और आंदोलन का आह्वान करते नजर आए। Rakesh Tikait ने साफ तौर पर कहा कि एक और आंदोलन होगी और एमएसपी पर सरकार खुलकर जानकारी देने की बात कही हुई। उन्होंने कहा सरकार कोई भी क्यों ना हो, अगर किसान विरोधी काम किए जाएंगे तो उन्हें मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। तो साफ तौर पर Rakesh Tikait जो है इस वक्त बेरोजगार हो चुके हैं। Rakesh Tikait के पास काम धंधा नहीं है। Rakesh Tikait जो है काफ़ी खाली हो चुके हैं। Rakesh Tikait के पास मुद्दे नहीं है। Rakesh Tikait सुर्खियों में नहीं आ पा रहे हैं। Rakesh Tikait की परेशानी बढ़ती जा रही है। Rakesh Tikait को लग रहा है दाना पानी कैसे चलेगा, तो अब उन्हें मुद्दा चाहिए। और ये मुद्दा कहाँ से मिलेगा? ये मुद्दा यहाँ से मिलेगा। ये मुद्दा वो बनाने की कोशिश कर रहे हैं, ये मुद्दा वो उठाने की कोशिश कर रहे हैं। जो मुद्दा है ही नहीं उसे मुद्दे की तरह क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि ये Rakesh Tikait है। किसानों का चोला पहनकर किसानों की हक की बात करने वाले Rakesh Tikait अब बेनकाब हो चुके हैं। उन्हें भी पता है कि जब 10 कार्यकर्ताओं को गिरफ्तार किया गया तो सिर्फ प्रदर्शन किया, बाहर बैठे रहे, फिर कहा कि ये 10 कार्यकर्ता भी भाजपा को वोट डालते हैं। तो ये Rakesh Tikait की सच्चाई है। Rakesh Tikait ने जितने रंग बदले हैं, गिरगिट भी उतना रंग बदलने से पहले 100 बार सोचता है, उतनी उसकी कैपेसिटी ही नहीं है कि उतना रंग बदल सके। Rakesh Tikait जब जरूरत होता है तो पॉलिटिशियन, जब जरूरत निकल जाता है तो फिर Rakesh Tikait जो है नेता बन जाते हैं। तो Rakesh Tikait और अरविंद केजरीवाल में जो है अब ये होड़ लगी हुई है, कौन कितना बेहतरीन पॉलिटिशियन बन सकता है और फिर कह सकता है कि मैं Politics नहीं करना जानता, मुझे Politics तो आती ही नहीं है। तो साफ तौर पर Rakesh Tikait ने शुरुआत से जो है Politics की, इस पूरे किसान के मुद्दे को पॉलिटिसाइज करने में अगर किसी का सबसे बड़ा हाथ है वो कोई और नहीं, खुद को किसान नेता बताने वाले Rakesh Tikait का है। अगर आपको याद हो तो पहले जिन मुद्दों को लेकर राजनीति की गई, जिसे लेकर जो तीन कृषि कानून बताया गया, उस पर सुप्रीम कोर्ट की जो रिपोर्ट आई, इसमें साफ बताया गया कि तिहत्तर में से सिक्सटी, सेवेंटी थ्री किसान संगठनों में से सिक्सटी, जो है एट के तकरीबन जो किसान संगठन हैं वो मान रहे थे कि ये सही है, यानी ये तीनों कृषि कानून सही है। तकरीबन 86% से ज़्यादा किसानों का ये मानना था कि तीनों कृषि कानून सही है। लेकिन कुछ किसानों के समूह ने, जिसमें नरेश टिकैत, Rakesh Tikait सभी भागीदार हैं, उन्होंने अपनी एक टीम बनाई, उन्होंने जाके गलतफहमी फैलाई, उन्होंने एक तबके के लोगों को पकड़ा, उन्हें मैनिपुलेट किया, मैनिपुलेट करके आंदोलन में उन्हें खींच कर लेकर आए और उसके बाद आंदोलन किया। और जब ये रिपोर्ट सामने आई तो वो बेनकाब हो गए कि किस तरीके से, क्योंकि Rakesh Tikait को किसान के आंदोलन से पहले कोई नहीं जानता था, Rakesh Tikait कौन है, उसका अस्तित्व क्या है, इस बारे में भी किसी को जानकारी नहीं थी। लेकिन किसान नेता बनने के बाद उन्हें काफ़ी ज़्यादा फेम मिली, पॉपुलैरिटी मिली, मंच मिल गया आवाज़ के लिए, और इसके बाद उनको अब ये फेम पॉपुलैरिटी काफ़ी रास आ गई है। और यही कारण है कि अब Rakesh Tikait से इसका मोह ही नहीं छूट रहा है। जब भी कोई मुद्दा नहीं होता है तो मुद्दा निकालने की कोशिश की जाती है, जब मामला शांत हो जाता है तो फिर उस मामले को उठाने की कोशिश की जाती है। लेकिन अब जिस तरीके से Yogi Adityanath का बुलडोज़र चल रहा है तो इस बात से भी Rakesh Tikait बहुत ही भली भांति अवगत है कि अब ज़्यादा अगर वो वापस से, अ, उसी तरीके से तिलमिलाने की कोशिश करेंगे या वापस से माहौल बनाने की कोशिश करेंगी तो इस बार Yogi Adityanath फिर से वापसी कर चुके हैं, वो भी मुख्यमंत्री के तौर पर वापसी कर चुके हैं, तो इस बार प्रणाम नहीं, इस बार जो है लठ बजने वाला है। और इस बात की जानकारी उन्हें बहुत ही बेहतरीन तरीके से है, इसीलिए Rakesh Tikait अब धरने पर बैठते हैं और फिर कहते हैं कि जिनके लिए मैं बैठा हूँ उन्होंने भाजपा को वोट दिया है, भाजपा की तरफ से कॉल आते हैं और इसके बाद उन्हें छोड़ने की बात कही जाती है। तो ये दोहरी बातें, दोहरी राजनीति, दो तरफ की चीज़ें, दो अलग-अलग बातें, ये जो है ये Rakesh Tikait की पर्सनालिटी है। ये Rakesh Tikait करते हैं, ये Rakesh Tikait सोचते हैं और इस तरीके की बातें वो रखते हैं। तो साफ तौर पर एक बार फिर से आंदोलन की बात उन्होंने कही है, फिर से सरकार को आंदोलन की धमकी दे रहे हैं, कह रहे हैं देश में एक और आंदोलन होगा, ट्रैक्टर ट्रॉलियां तैयार रखने के लिए। और ये सब कुछ उन्होंने सवाई माधोपुर में जो किसान महापंचायत रखी गई थी, इस दौरान जो है जनसभा को संबोधित, किसानों को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा है। तो साफ तौर पर आपने ये पूरा मुद्दा, अ, जो है जान लिया है कि किस तरीके से यह पूरा मुद्दा है। इसको हमने आपको विस्तार से बताया है कि Rakesh Tikait जो है महापंचायत को संबोधित कर रहे थे और इस दौरान उन्होंने कई सारी बातें कही। सबसे अहम बात जो ये रही, उन्होंने कहा कि, अ, जो है आंदोलन एक बार फिर से होगा, ट्रॉली और ट्रैक्टर वगैरह सब उठाने के लिए, ट्रॉली वगैरह तैयार रखने के लिए। उन्होंने कहा कि चाहे किसान सरकार किसी की भी होगी, अगर किसान विरोधी काम किया जाएगा तो फिर उसे मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। तो साफ तौर पर इस तरीके की जो बयानबाजी है सुनने के लिए मिली है। तो अब आपने ये पूरा मामला विस्तार से जान लिया है और इस पूरे मामले पर आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं।